हालो फ्रेंड्स समर्स का वेलकम करना है तो हमको तयार होना है शेक्स जूसेज और स्मूधी के साथ इसी सिलसिले में आज हम बना रहे हैं पपाया चिया सीड़ शेक जिसके लिए हमने लिया है आदा लिटर दूद्ध आदा किलो पपीता और दो टीचपुन चिया सीड़ बस तेंस तीन इंग्रिडियन के साथ हम बहुत जादा न्यूट्रिशनल वैल्यू वाला एक शेक तयार करेंगे जो कि हमारे लिए पेट भरने के लिए मौनिंग आवाज में काफी है आप ब्रेकफास के जगव इसको ले सकते हैं वेट लॉस जिनको करना है उन लोगों के इसके लिए अनलिमिटेड बेनेफिट्स हैं पपया अपने आप में एक नूटिशियस फूड है और मिल्क जो आप लेंगे दूद इसमें वह आप अपनी इच्छा नुसार फुल फैट या लो फैट दूद ले सकते हैं इसके लिए हमने आदा किलो दूद और आदा किलो प इसको पपीते को चील के हमने चील दूद के साथ मिक्सर में इस तरह से देखिए प्योरे कर लिया है और बचेवे दूद में इस प्योरी को मिला लिया है इसको बिल्कुल हमने ऐसा नहीं किया है कि पूरा फाइन प्योरे किया है कुछ चंक्स इसमें पपीते के हमने थोड़ा रफ ली आपको इसको मिक्सर में ग्राइन करना है यह देखे इस तरह से बाकी बचेवे दूद में हमने इसको पूरा मिला लिया है अच्छे से आप खास तोर पे गोर कीजिए कि हमने इसमें मिठास के लिए अडिशनल कुछ भी नहीं डाला है ना शकर है ना कुछ अगर आप चाहें तो आप इसमें शकर गुड़ या हनी मिला सकते हैं साथी में हमने जो चिया सीट्स लिये थे उसको आदे गंड़े के लिए पानी में भिगो दिया था जिससे वो फूल के तीन गुणा हो गए है वो भी अब हम यहां पर मिला रहे हैं यह देखे बहुत अ सेवन से आपको बहुत देर तक स्टमक फूल रहता है आपको भूख नहीं लगती है इसके और भी जो फायदे हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने नोट कर आए हैं आप उस पे जरूर गौर कीजेगा उनको जरूर पढ़िएगा तो आपको चिया सीट्स के बेनिफिट पता चलेंगे यह चीज आजकल मार्केट में हर जगह उपलब्द है देखे हमारा शेक तयार है आप अपने मन पसंद ग्लास या जार में इसको सर्व कर सकते हैं इसको बनाते ही तुरंत इसका उप्योग हमको कर लेना है इसको रख नहीं देना है कि आप इसको आदे गंटे अपने घर में सभी को बना के खिलाईए तैंक्यू सो मच इसको जरूर लाइक और शेयर किजिएगा धन्यवाद